नमस्कार। बिजनेस में, व्यापार में partnership करनी है। बहुत से लोगों का कंफ्यूजन रहता है, यार किसी को पार्टनर बनाना है, लेकिन किसे बनाए? हर तरह का कंफ्यूजन दिमाग में आता है। सोचते हैं यार कि किस आदमी को अपने पास रखे, यार वह आदमी कैसा होना चाहिए। अगर किसी को आपको बिजनेस में अपना पार्टनर बनाना है, अपना व्यापार में अपने किसी को साझेदार बनाना है, कोई सा भी वर्क हो उसमें अगर अपने पार्टनर अगर आपको रखना है तो आपको किन बातों का ध्यान रखना होगा? आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा, वरना आपकी partnership लंबी नहीं चलेगी। रास्ते में ही ब्रेक हो सकती है, रास्ते में ही वो टूट सकती है और आपको बिजनेस में, व्यापार में नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो रही बात कि अब साझेदार कैसा ढूंढे, अपना पार्टनर कैसा ढूंढे, पार्टनर में क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, पार्टनर में क्या एबिलिटीज होनी चाहिए, पार्टनर में क्या अच्छी बातें होनी चाहिए जो आपके साथ में कंधे से कंधे मिलाकर चल सके, ऐसा क्या उसमें होना चाहिए। ये देखिए आप, पार्टनर ऐसा होना चाहिए जिससे आपके विचार मिलते हो, आपकी सोच और उसकी सोच मिलती हो, वही partnership, वही साझेदारी लंबी चलेगी। वरना आपकी सोच जिससे नहीं मिल रही और अगर आपने अपने सिर्फ दूसरे किसी कारण से उस, आपने सोचा उसके पास पैसा अच्छा, वो अच्छा, अच्छा पैसा लगाएगा अपने बिजनेस में, लेकिन आपकी और उसकी सोच, mental thinking doesn't match, what will you do? What will you do? You can't do nothing. Your partnership will be broke. What happened? इसीलिए सामने वाले व्यक्ति के पास में कितना फंड है ये नहीं देखे, ये देखे कि उसके और मेरे विचार मिलते हैं या नहीं, तभी उसको साझेदार बनाए, तभी उसको अपने बिजनेस में पार्टनर बनाए। बिजनेस में पार्टनर वही होना चाहिए जिसको आपके ऊपर फेथ हो, सामने वाले को आपके ऊपर विश्वास होना चाहिए, आपको उसके ऊपर विश्वास हो, फुल फेथ होना चाहिए। अगर आप किसी को भी पार्टनर बना रहे हो, आप किसी को भी साझेदार बना रहे हो, अगर आपको उसके ऊपर फेथ नहीं है, चलो आप तो उसके ऊपर फेथ करो, लेकिन सामने वाला आपके ऊपर फेथ नहीं करता हो, बात बात पर आप पे शक करता हो, तो क्या वह साझेदारी लंबी चलेगी? तो क्या वह partnership लंबी चलेगी? नहीं, वह रास्ते में टूट जाएगी और आपका बिजनेस ऊंचाइयों पर पहुंचते पहुंचते वापस आपको नीचे आना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपका पार्टनर आपको छोड़ के चला जाएगा। इसलिए पार्टनर ऐसा होना चाहिए जिसको आपके ऊपर भरोसा हो और आप उसके ऊपर भरोसा करते हो। आप काम के प्रति जितने ईमानदार हैं, जितने मेहनती हैं, उतने ही आपका पार्टनर होना चाहिए। मान लो आप किसी काम को लेकर डेडिकेट हो, पैशनेट हो, आपके अंदर पैशन है और सामने वाला पार्टनर कुछ नहीं यार, बस पैसे लगा दिए और आलस है और बस हाँ कर रहे हैं यार, कर रहा है, काम चल रहा है। अगर ऐसा होगा तो आपके मन में कहीं ना कहीं एक बात उठेगी, उसके प्रति कि यार मैं मेहनत करता हूं उतना मेहनत मेरा पार्टनर नहीं करता। तो पार्टनर, साझेदार ऐसा ढूंढना कि जितना काम के प्रति आप डेडिकेट हो, आप ईमानदार हो, आपका पार्टनर भी होना चाहिए, आपका पार्टनर भी मेहनती होना चाहिए, आपका पार्टनर भी ईमानदार होना चाहिए। वरना आप ईमानदारी और मेहनत से काम कर रहे हो और आपका पार्टनर आलस से बैठा है तो फिर आप कैसे वो साझेदारी चलेगी, कैसे वो partnership चलेगी? नहीं चलेगी। कोई भी साझेदारी कर रहे हो आप, कोई भी partnership कर रहे हो तो रिटर्न में जरूर करना, चाहे वो सामने वाला साझेदार, सामने वाला पार्टनर आपका कितना ही क्लोजेस्ट फ्रेंड क्यों नहीं हो, कितना ही क्लोज रिश्तेदार क्यों नहीं हो, कितना ही क्लोज, मैं तो ये कहता हूं भाई क्यों नहीं हो, अपनी partnership को अपने बिजनेस में उसको रिटर्न में जरूर करना। अगर कोई भी साझेदारी, कोई भी partnership अगर लिखित में नहीं हुई तो अगर in case in any situation आप दोनों के बीच में कोई झगड़ा हुआ और अगर partnership अगर ब्रेक हुई तो आप उसको कैसे अलग अलग करोगे? सब कुछ लिखित में होगा तो वो तुरंत अलग अलग हो जाएगा, वरना तो फिर क्या है, आप दोनों लड़ाते रहोगे, नहीं ये मेरा है, नहीं ये तेरा है, नहीं ये तो मेरा है, फिर फिर क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ। साझेदारी चाहे आप किसी भी सूरत में आप क्लोज हो, भाई बहन, रिश्तेदार, दोस्त, कोई भी हो, भरोसा किसी पे नहीं, हर चीज लिखित में होनी चाहिए। साझेदारी हो वो भी लिखित में हो। वित्तीय प्रबंधन, पैसों का लेन देन का हिसाब साथ साफ रखना। आप कितने ही क्लोज हो, आप कितने पैसे यूज कर रहे हो या कितने पैसे कुछ भी कर रहे हो, हर चीज का नोट करके रखना कि कौन सा पैसा कहाँ जा रहा है, कौन सा पैसा कहाँ यूज हो रहा है। भले आप अपने पर्सनल लाइफ के लिए ले रहे हो या फिर अपने बिजनेस के लिए ले रहे हो, अपने बिजनेस से, तो आपको हर चीज का लिखित हिसाब होना चाहिए। आपका पैसा कहाँ आ रहा है और कहाँ जा रहा है, यह आपके लिखित का हिसाब होना चाहिए, वरना तो कभी भी आपको हिसाब को लेकर आपके बीच में झगड़ा पैदा हो सकता है। एक दूसरे की जिम्मेदारी तय करें। आप पार्टनर हो तो आपको एक दूसरे की जिम्मेदारी तय करनी होगी कि यार ये काम तू करेगा, ये काम तू करेगा, और जिम्मेदारी के साथ में करेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में करेगा। अगर आप दोनों पार्टनर अगर काम के प्रति जिम्मेदार नहीं रहेंगे, काम के प्रति रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेंगे, तो फिर वह कार्य कैसे सक्सेस होगा? नहीं होगा। तो partnership चाहे कैसी भी हो, एक दूसरे को अपनी जिम्मेदारी तय करनी होगी। एग्जिट स्ट्रेटेजी भी जरूर बनाएं। ध्यान रखना कि एक सोच ये भी रखना कि इन भविष्य में कभी हम दोनों अलग होते हैं तो वो अलग होने का ऑप्शन भी रखना कि क्या चीज़ कैसे अलग होंगे और कैसा अपना बिजनेस अलग अलग होगा। क्योंकि ध्यान रखना जरूरी नहीं कि जो आपने सोचा वो वर्षों तक चले, अंत तक चले। कभी हो सकता है कि partnership को बीच में ही ब्रेक करना पड़े, तो उस वक्त ऐसा ऑप्शन आपके पास होना चाहिए, एग्जिट स्ट्रेटेजी, कि अगर कोई भी पार्टनर अगर बाहर निकल रहा है तो वो कैसे निकलेगा।
क्या कितना वो फंड लेगा, क्या उसके पास असेट आएगी, क्या उसके पास कौन कौन से बिजनेस आएंगे, ये सब स्ट्रेटेजी आपके साथ होनी चाहिए। तो अगर आप अपने बिजनेस में किसी को पार्टनर बनाओ, किसी को साझेदार बनाओ, तो ये बातें आप जरूर याद रखना, आपकी partnership अच्छी चलेगी, लंबी चलेगी और स्ट्रोंग रहेगी। अदरवाइज ये बातें आपने ध्यान नहीं रखी तो आपकी partnership बीच में ब्रेक हो सकती है और आपको बिजनेस में नुकसान भी उठाना पड़ सकता है।